इधर मुंबई की बात करें तो मुंबई में बीज़ेपी विधायक रामकदम ने तंडव वेब सीरी से जुड़े कलाकारूं और OTT प्लेटफॉर्म के खिलाफ बीकेसी पुलिस टेशन में शिकायत दर्ज करवाई है तंडव की विवादित वेब सीरी से खिलाफ बीज़ेपी रामकदम और उनके कारगरता उनसे बात करने हम यह पहुचे हैं बीकेसी पुलिस टेशन में शिकायत दर्ज कराने के लिए आए हुए हैं क्या कहना चाहेंगे किस तरह से आपने यहां पे शिकायत दर्ज कराई है औ तंडव की विवादित वेब सीरीस को प्रसारित करके तो उस कारण समूचे देश की और विश्वभर के हिंदू भाईयों की भावना आहत हुई है उसे ठेश पहुची है तो उस Amazon कंपनी पर फायर दर जो ऐसे हमने मांग की सारे वीडियोज पुलिस को दिखाया है पुलिस पुरुटल से विवादि द्रिश नहीं हटाते सारे देशवासी Amazon का एक भी प्रोड़क्ट नहीं खरीदे उसे बहिश्कृत करे और Amazon Prime वीडियो का जो एप है उसे डिलिट करके उन्हें सबग सिखाये सेफ अली खान एक प्रतिबाशाली और कलाकार है उनके कला के प्रति पुन रहे थे तब उन्होंने अपने कानों में कौन सी रूई डालके रखी थी क्या कारण है कि उनको ये विवादित जो द्रिश्च है वो जब सुनाय जा रहा था तो सेफ अली खान ने उस निर्देशक को निर्माता को रोका क्यों नहीं तमाम जो Amazon और फिल्म से विब से से जुड़े हुए तमाम जो कलाकार हैं वो माफी मांगे और उस कॉंटेंट को जल्दे से जल्द डिलीट किया जाए कमेरें प्रलाज सिंग के साथ दीपक दुवे न्यूशोनी 4 मॉंबाई और इधर आपको बतादे हैं वेब सेरीस तांडव को लेकर सरकार भी अक्षन में आ गई है सूचना प्रसारण मनप्राले ने एमेजॉन से इस पर जवाब मांग लिया है और रिलीज हुई और इधर विवाज चुरू हो गया लोगों ने कुछ सीन्स पर आपत्ती जताई कई संगठन और बीजेपी नेता इसे बैन करने की अब मांग पर अड़ गए है इधर सोशल मीडिया पर कई लोगों ने तांडव के खिलाफ आपत्ती दर्च करवादी आरोप है इस सेरीज में हिंदू देवी देवताउं का अपमान किया गया है